हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे hydrogen peroxide solution के बारे में, जिसे कि H2O2 कहा जाता है। इसके बारे में जानेंगे hydrogen peroxide का मेडिकल यूज क्या-क्या होता है, किन-किन कंडीशन में हॉस्पिटल में या क्लिनिक में यूज किया जाता है उसके बारे में जानेंगे, किन-किन स्थिति में दिया जाता है, किन-किन बीमारी में दिया जाता है और किस तरह से प्रयोग किया जाता है, इसका साइड इफेक्ट क्या-क्या हो सकता है और कोई व्यक्ति इसको गलती से निगल ले या सूंघ ले तो क्या हो सकता है वो भी हम जानेंगे। तो आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी तरह की मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, hydrogen peroxide एक डिसइंफेक्टेंट और एंटीसेप्टिक केमिकल सब्सटेंस होता है और यह मेडिकल यूज के लिए बनाया गया है। इसमें रहता है 6.5% hydrogen peroxide. तो फ्रेंड्स, सबसे पहला जो यूज है इसका ऊन ड्रेसिंग करने के लिए दिया जाता है। अगर कोई व्यक्ति को घाव हुआ है तो उसको hydrogen peroxide से वॉश किया जाता है। जैसे वो किसी व्यक्ति का घाव हुआ है, नहीं सूख रहा है, पस हो जा रहा है उसमें, और कोई व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया है, चोट लगा है, उसमें मिट्टी पस गया है, उसको बाहर निकालने के लिए hydrogen peroxide का इस्तेमाल किया जाता है। यह बैक्टीरिया को मारता है और जो डेड स्किन होता है उसको रिमूव करता है और उसके अंदर जो, अम, धूल मिट्टी होता है उसको भी बाहर निकालता है, जिस कारण से घाव जल्दी सूखता है। आपने भी कभी ना कभी देखा होगा हॉस्पिटल में hydrogen peroxide से उनको वॉश किया जाता है और दिया जाता है। किसी व्यक्ति का कान में बहुत सारा वॉश हो गया हो, कान से कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा हो, कान में सूजन हो गया हो, वाश के वजह, वाश के वजह से व्यक्ति को कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा हो, तब भी hydrogen peroxide दिया जाता है। किसी व्यक्ति है उसका एक्स्ट्रा वैक्स हो गया हो कान में, उसको निकालने के लिए भी hydrogen peroxide दिया जाता है। और एक बात बोल दूं दोस्तों, यह कम वैक्स होने से देने से बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकता है, उसके वजह से आप बिना डॉक्टर के सलाह कभी भी hydrogen peroxide से कान वॉश मत करना, ठीक है।
और हाइड्रोजन पेरोक्साइड को यूज किया जाता है। सॉर्बिटेरोसिस नाम की नाम की एक बीमारी होता है, उसमें दिया जाता है। उसका मतलब होता है वैक्स ब्राउन या ब्लैक कलर की गांठ हो जाता है, मतलब कि एक्स्ट्रा टिश्यू बाहर निकलता है, ठीक है। हमारा जो स्किन होता है, आप सोच लीजिए यहाँ पे मेरा स्किन बढ़ गया है, ब्लैक ब्लैक कलर का हो के यहाँ पे आप बहुत सारा हो गया है, उसको ठीक करने के लिए यह इसको प्रयोग किया जाता है। यह कहीं पे भी हो सकता है, हाथ पे, पैर पे, गर्दन पे, किसी भी जगह पे हो सकता है। और किसी व्यक्ति को बहुत सारा पिंपल, एक्नी पिंपल हुआ है, उसमें पस निकल रहा है, उसको भी ठीक करने के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड को दिया जाता है। और दिया जाता है डेंटल और ओरल कंडीशन में, मतलब कि किसी व्यक्ति का होठों के अंदर गोल गोल छाले पड़ गए हैं, उसमें भी दिया जाता है उस कंडीशन में भी। और किसी व्यक्ति को डेंटल कैविटी हुआ है, डेंटल पेन हो रहा है, तब भी यह दिया जाता है, लेकिन यह सब डॉक्टर के सलाह से ही दिया जाता है। इसको कभी भी आप घर में यूज मत करना बिना डॉक्टर के सलाह। मैं आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ इसमें कैसा रहता है। यह पानी टाइप का ही रहता है दोस्तों, प्योर पानी जैसे होता है उस टाइप का ही होता है ये। आप देख सकते हैं ये पूरा पानी ही है। ये हाथ में लगने से भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। रेडनेस हो सकता है, सूजन आ सकता है, और जिस जगह पे लगाया जाता है उस जगह पे दर्द होगा, जलन होगा, यह सब साइड इफेक्ट है इसका। उसके बाद हम जान लेते हैं किसी व्यक्ति ने इसको सूंघ लिया या इसको पी लिया तब क्या-क्या हो सकता है। व्यक्ति को बहुत ज़्यादा खांसी हो सकता है, श्वास लेने में सूजन आ सकता है, जलन हो सकता है, पेट में सूजन आ सकता है, पेट दर्द हो सकता है। यह सब इसका, इसको निगलने से यह सब इस प्रॉब्लम होगा। तो आपके घर में कोई निगल ले तो आप ज़रूर से डॉक्टर को दिखाना। Thank you for watching. आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर से एक लाइक कर देना।